हे गाइज मैं हुछ सोच करनेल और सागत करता आपका हाई डाइक भाद इस वीडियो चैनल पर दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं हे गाइज इस वीडियो में हम जानेगी कि आप कैसे वीडिमा रिकॉर्डर एप्लिकेशन के अंदर आप जो है फेस्केम स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं तो यहाँ पर वीडिमा रिकॉर्डर एप ओपन करते हैं और वीडिमा रिकॉर्डर एप ओपन करने के पाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस चलाएगा यहां पर आपको क्या करना है यहां पर आपको यह जो अपर साइड में यह जो साइडिंग का ओप्षिन दिखा दे रहा है इसके ओपर आपको टैप करना होगा इस साइडिंग के ओप्षिन पर टैप करने के बाद आप इ इस जो इसमें दिखने लगेगा तिए आप यहां पर अपना जो facecam के साथ जो है इसमें recording कर सकते हैं जहां पर आप देख पाओगे यहां पर आप जब इसके उपर टाप करोगे camera के उपर तो आपको देखने में लेगा यह option और यह option जहां पर इस option से आप जो अपना back camera वो open कर सकते हैं और इस option से आप इसका जो size है उसको इसे पकड़ के इसे खिचोगे ना तो इसका size जो है वो बढ़ेगा यह जो है इसका maximum size है और यहां पर अगर आप इसे पिछे लेके जाते हो तो आपको इसका minimum size जो है मतलब सबसे कम size जो है वो भी देखने मिलेगा जहां पर किस तरीके से आप इसमें facecam screen recording कर सकते हैं वो आपने यहां पर देखने मिल रहा है अब हम यहां पर क्या करेंगे back आएंगे और back आने के पाद यहां पर हम tap करेंगे यहां पर हम tap करेंगे और screen recording शुरू करेंगे ना तो हमारा facecam recording जो है उने लग जाएगा ठीक है और यहां पर अगर आप टाप करेंगे तो आपका यह जो कैमरा है वह कट भी हो जागा अगर आपको कट करना हो तो तो इस तरह किसा आप facecam जो है कर सकते हैं अपने आपको बता दिया कैसे आप उसे site कर सकते हैं वह इने को बता दिया अगर मैं इसमे skin recording शुरू करता तो मेरा जू किन डिकॉर्डिनग वह बंद बंद जागे इसलिंए में skin recording शुरू करोगे facecam अनीबल करके तो facecam के साथ आप जो आप जो है